आयोध्या जोकी भगवान राम के एतिहास एक प्राहण प्रतिष्ठा की मेजबानी कर चुकी है अब दीपोसब के भव्यायुजुन के लिए तयार है आयोध्या को इंटेलिजन डायनेमिक करट चेंजिंग एलेडी डेकुरेटी पैनल्स और मल्टी मीडिया प्रोजेक्शन से सजाय जाएगा जिससे शहर की हालों के एक शोभा बढ़ेगे और दीपोसब के दोरान विभ्यनी स्थानों पर थीमेटेक लाइटेड आर्क पिलर्स लगाय जाएगे जो की स्वागत द्वारों और प्रमुक पथों को सजाएगे चार दिनों तक विभिनिस अंस्कृतिक कारेक्रम आयोजित किये जाएगे जिसमें सो से ज्यादा कलाकार अपनी प्रस्तुतियां देंगे इन कारेक्रमों में प्रभू स्री राम के जीवन चरित्र से जुड़े प्रसंगों का मंचन विशेस रूप से मुख रहेगा आयोध्या में वर्चुल रियालिटी प्लैटफॉर्म के जरिये प्रमुक तीर्थी स्थलों के दर्सन की प्रक्रिया शुरू की जाएगी इसमें स्री राम जन्म भूमी मंदिर, हनुमान गड़ी मंदिर और अन्य प्रमुक मंदिरों को शामिल किया गया है उतरप्रदी सरकार ने इस दीपू सब को विशेज बनाने के लिए कई नवाचार किये हैं और आयोध्या में ये आयोजन एक बार फिर से भविता और आस्था का प्रतीक बनेगा